दोस्तो बॉलिवूड इंडस्ट्री की खुबसूरत अदाकारा में शुमा दिपिका पादु को नाज बॉलिवूड इंडस्ट्री के सबसे महंगी अभिनेत्रियों में गिनी जाती है जिन्होंने अपनी अदाकारी और खुबसूरती के कदम पर बॉलिवूड से लेकर हॉलि साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री की खुपसूरत अदाकारा के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। हिंदि फिल्म जगत की मशूर अदाकारा दिपिका पादुकोन का जनम 5 जन्वरी 1986 को पैनहेगन डेनमार्क में हुआ था। इनकी शुरुवाती पढ़ाई बेंगलिरू में हुई, ग्राजुएशन माउंट कामिल कॉलिक से पूरी हुई थी, इनके पिता का नाम प्रकाश पादुकोन है और मा का नाम उज्वल पादुकोन है। यह भारती अभिनेत्री के साथ सद भारतीय मॉडल भी हैं। अगर बात करें इनके अभिने करियर की, तो साल 2007 में आई ब्लगबस्टर फिल्म ओम शांति ओम से इन्होंने बॉलिवुट में टेब्यू किया था। इस फिल्म में इनके किर्दार को दर्शको द्वारा खुब सराह गया, जिसके बाद इन्हें कई फिल्म में साइन करने का मौका मिला। लेकिन इन्हें कई बार निराशा का सामना भी करना पड़ा था। पर हार न मानते हुए इन्होंने साल 2012 में आई फिल्म कॉक्टेल में अपना जल्वा दिखाया था। इस फिल्म के बाद ही इन्हें कई हिट फिल्मों में काम करने का माका मिला। जिसमें चन्नाई एक्स्प्रेस, रेस टू, बाजी राउ मरस्तानी और छपाक जैसी हिट फिल्म में शामिल है। आपको बता दे इन्होंने बॉलिवुट के जान से धीरे वहीं दोस्ती प्यार में बदल गए। इस फिल्म में इन दोनों केה स्थी को दर्शको द्वारा काफी पसंद किया गया था। और यही से दोनों ने एक दूसरे को डेट करना शूरू कर दिया था.. काफी लंबे समय डेट करने के बाद इन दोनों ने एक दूसरे से शादी कर ली लेकिन अगर बात करें इनकी ननत के बारे में तो इनकी ननत का नाम रितिका भवानी है जिनका जनम 5 अगस 1983 को मुंबई में हुआ था और इन्होंने मुंबई के स्कूल से पढ़ाई की है जिसक अगसा एक तरह रन्दी सिंग बॉलिवुड इंडस्ट्री के सूप स्टार है तो वहीं रितिका को लाइम लाइट में रहना पसंद है यह लाइम लाइट से दूर ही रहना पसंद करती हैं लेकिन अगर बात करें रितिका की खुबसूर्ती के बारे में तो रुतिका खुब को सब्सक्राइब करना ना भूले